Hello student, welcome to Om Education Center. आज हम पढ़ेंगे 10th class की मैथ का एक्सरसाइज नंबर 2.4 का Part-2। Part 1 इसका पहले ही करा चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखा है Part-1 तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप वो Part-1 देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका Part-2। फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन इसके फर्स्ट पार्ट में हो चुका है, ये सेकंड पार्ट है तो इसमें थर्ड क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है। तो क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन को समझ लें। यदि बहुपद x cube minus three x square plus x plus one के शून्यक ए माइनस बी, ठीक है, ये वाला एक शून्यक है और दूसरा शून्यक है ए और इसका तीसरा शून्यक है ए प्लस बी। अगर ये तीन शून्यक हों तो ए और बी के मान ज्ञात कीजिए, ठीक है, ए और बी को ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पे ए और बी को किस तरह से ज्ञात करेंगे। सबसे पहले इस ये x cube minus three x square plus x plus one, ठीक है, तो यहाँ पे ए इक्वल कितना है वन, बी इक्वल है माइनस थ्री और सी इक्वल है वन एंड डी इक्वल वन, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद जो शून्यक है शून्यकों को लिख लेते हैं। शून्यक क्या है हमारे, हमने बताया था त्रिघात, इससे पहले वाली जो पार्ट है इसमें उसमें बताया गया था कि तीन शून्यक होते हैं त्रिघात बहुपद के, तीन शून्यक होते हैं, ठीक है, अल्फा बीटा गामा। तो इसमें ये अल्फा बीटा गामा है, तो यहाँ लिख लें अल्फा इक्वल हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है, बीटा इक्वल हो जाएगा ए और गामा इक्वल हो जाएगा ए प्लस बी, ठीक है, ये तीनों शून्यक हो गए। अब यहां से देखते हैं, सबसे पहले सबसे पहले लेंगे शून्यकों का योगफल, ठीक है, तो शून्यकों का योगफल होता है alpha plus beta plus gamma equal minus B upon A, ठीक है, फॉर्मूला ये होता है। जिन बच्चों ने अभी फॉर्मूले नहीं देखे तो इस एक्सरसाइज का जो Part-1 कराया है उसमें सारे फॉर्मूले और फर्स्ट और सेकंड दोनों क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, तो ये हमें दिया गया है, यानी कि यहाँ पर अल्फा बीटा गामा तीनों चीज दी गई है यहाँ पर, तो यहाँ लिख लें, तो अल्फा कितना है ए माइनस बी, ठीक है, प्लस बीटा है ए प्लस और गामा है A plus B equal minus B upon A, minus B upon A यानी कि ये वाला, ठीक है, तो माइनस बी क्या है हमारा, माइनस बी यानी कि माइनस यहाँ रहेगा और बी इक्वल है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री और ए, ए की वैल्यू है वन, ठीक है, यहाँ पर ये हो जाएगा। अब यहाँ से देखेंगे ब्रैकेट को जब खोलेंगे ओपन करेंगे तो A minus B plus A plus A plus B equal minus minus हो जाएगा ये प्लस का थ्री अपॉन वन, ये हो जाएगा यहाँ पर ए और ए ए, यहाँ पर कितने हैं थ्री ए, प्लस के बी से माइनस के बी कैंसिल हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा थ्री ए इक्वल थ्री, ठीक है, तो ए की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी थ्री अपॉन थ्री, यानी कि ए इक्वल आ जाएगा हमारा वन, ठीक है, ए इक्वल वन आ गया। अब लेते हैं दो शून्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणनफल का योगफल। तो यहाँ फॉर्मूला लिखना है पहले, alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha इक्वल होता है सी अपॉन ए, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ देखेंगे अल्फा और बीटा क्या है, अल्फा यहाँ पर अल्फा हमारा देख लें कि अल्फा है ए माइनस बी, तो A minus B into beta, beta क्या है ए यहाँ पर, ठीक है, plus, uh, beta into beta into gamma, तो बीटा क्या है हमारा ए और गामा है ए प्लस बी, ठीक है, और यहाँ प्लस इसके बाद है beta, oh, sorry gamma into alpha, ठीक है, तो गामा है हमारा ए प्लस बी इंटू और अल्फा है हमारा, अल्फा क्या है यहाँ पर ये, ये लिखा है ए माइनस बी, ठीक है, ए माइनस बी इक्वल है सी, तो सी क्या है यहाँ, यहाँ पर दिया गया है सी इक्वल है वन, तो ये हो जाएगा वन और अपॉन में भी एक ए भी क्या है हमारा वन है ये, ठीक, यहाँ। अब इसमें देखो ए जो हमने निकाला है ए, ए का मान कितना है वन है, तो पूरे समीकरण यानी कि इसमें जितने भी ए हैं उन सभी का मान वन रख दो, तो ये हो जाएगा वन माइनस बी, ठीक है, और इसमें ये वन का इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर, प्लस ये वन ब्रैकेट में one plus B plus one plus B into, ठीक है, वन प्लस बी इंटू, इसको एक काम कर लो, इसको फॉर्मूला चेंज कर लो, यानी कि ए स्क्वायर एक ब्रैकेट में ए प्लस बी एक ब्रैकेट में ए माइनस बी है, तो ये हो जाएगा A square minus B square का फॉर्मूला, यानी कि वन का ए का स्क्वायर वन, ठीक है ना, ए की ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन, वन का स्क्वायर और माइनस बी का स्क्वायर इक्वल वन। तो यहाँ पर देखेंगे ये हो जाएगा, सबका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा one minus B plus one plus B plus one minus B square equal one. तो यहाँ माइनस बी से प्लस बी कैंसिल हो जाएगा और यहाँ वन, ये वन भी प्लस का, ये भी प्लस का और ये भी प्लस का, तीनों प्लस के हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा, ये तीनों प्लस के उधर जाएंगे, किसके हो जाएंगे माइनस के, तो minus B square equal one minus three, तो minus B square equal minus two, ठीक है ना, ये माइनस थ्री में से वन चला जाएगा तो माइनस टू, माइनस से माइनस कैंसिल, बी स्क्वायर, अब बी स्क्वायर जब उधर जाएगा तो रूट बन जाएगा ये, तो ये हो जाएगा फिर, क्योंकि स्क्वायर उधर गया है तो प्लस माइनस का अंडर रूट टू, ठीक है। अब यहाँ तक ये स्टूडेंट, अगर आपको यहाँ तक ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं। और हाँ स्टूडेंट, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको बिना किसी रुकावट के मिलते रहें, ठीक है। चलिए चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखते हैं आगे, यानी कि फोर्थ वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो फोर्थ वाला क्वेश्चन क्या कहता है, यदि बहुपद x की power four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x plus thirty five, इसके दो शून्यक यानी कि एक तो है टू प्लस रूट थ्री और दूसरा है टू माइनस रूट थ्री हो, तो अन्य शून्यक ज्ञात कीजिए, ठीक है। जो प्लस माइनस दिया है उसमें दो शून्यक है, एक प्लस का है यानी कि टू प्लस रूट थ्री, एक माइनस का है टू माइनस रूट थ्री। तो यहाँ पर ये शून्यक दिए गए। तो शून्य क्या होते हैं इस चीज हम पहले ही बता चुके हैं स्टूडेंट कि शून्यक होता है x का मान, ठीक है, यानी कि x की वैल्यू। तो यहाँ पर लिख लेंगे कि x इक्वल, ठीक है, ये x इक्वल है two plus minus root three, ठीक है। टू को इधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा x माइनस टू और equal plus minus root three. अब इस यहाँ पर देखेंगे दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर, तो यहाँ जब दोनों ओर वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा x माइनस टू का whole square equal plus minus under root three, ठीक है। यहाँ देखेंगे यानी कि ये हो गया a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसको हम खोल देंगे यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस टू का square four minus two a b यानी कि फोर एक्स इक्वल, ये प्लस की हो या माइनस की हो, जब ब्रैकेट में कोई भी नंबर प्लस का या माइनस का हो तो जब उसका स्क्वायर करते हैं तो वो नंबर हमेशा प्लस में आता है, ठीक है। और रूट की संख्या का जब स्क्वायर करते हैं तो रूट हट जाता है, तो यहाँ आ जाएगा थ्री। तो थ्री को जब इधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा x square minus four x plus four minus three, यानी कि जो थ्री है वो माइनस का हो जाएगा इक्वल जीरो। तो ये हो जाएगा x square minus four x और प्लस वन इक्वल जीरो। तो यहाँ यानी कि जो शून्यक था उससे ये एक बन के आ गया एक समीकरण द्विघात, ठीक है। अब हम इस समीकरण, ये इस द्विघात समीकरण का डिवाइड अगर हम इसमें दे दें तो हमें अन्य शून्यक प्राप्त होने, प्राप्त होंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए किस तरह से डिवाइड देंगे। ये है हमारा x square minus four x plus one और इसका डिवाइड देना है हमें इसमें, यानी कि x की power four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x और प्लस थर्टी फाइव, ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे कि एक्स स्क्वायर को हमें बनाना है एक्स की पावर फोर, तो हमें इसमें कितने का मल्टीप्लाई करना है, एक्स स्क्वायर का, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब इस एक्स स्क्वायर का पूरे इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा एक्स की पावर फोर और ये हो जाएगा माइनस फोर एक्स क्यू और प्लस एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर का वन में करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, जब घटाएंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ठीक है। यहाँ ये तो कैंसिल हो जाएंगे। अब यहाँ देखेंगे एक्स क्यू एक्स क्यू ये है, ये माइनस का फोर सिक्स एक्स क्यू है, ये प्लस का फोर, तो यहाँ बचे जाएंगे माइनस टू एक्स क्यू और ये दोनों है, ये माइनस का ट्वेंटी सिक्स और ये वन, तो ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन एक्स स्क्वायर और आगे ये one thirty eight x plus thirty five यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। अब हमें एक्स स्क्वायर को बनाना है two x cube, x square को क्या बनाना है माइनस टू एक्स क्यू, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस टू और एक्स का, तो जब इसमें पूरे में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स क्यू और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस फोर टू जा एट एक्स स्क्वायर, ठीक है। और माइनस टू का माइनस टू एक्स का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो ये हो जाएगा minus two x, sign change होंगे, ये हो जाएगा प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ठीक है, घटाएंगे तो यहाँ ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे और ये हो जाएगा, देखो यहाँ ये माइनस का, ये भी माइनस का है, तो दोनों के दोनों ऐड हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे minus thirty five x square, और ये प्लस का है, ये भी प्लस का है, तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे, तो वन थर्टी एट और टू कितने हो जाएंगे, प्लस के one forty x plus thirty five, ठीक है। अब हमें देखो जो एक्स स्क्वायर है उसको बनाना है minus thirty five x square, तो हम इसमें कितने का मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस थर्टी फाइव का कर देंगे बस केवल, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी फाइव, तो यहाँ पे हम ये हो जाएगा फिर minus thirty five x square, और यहाँ माइनस थर्टी फाइव का फोर में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो फोर माइनस थर्टी फाइव का जब फोर एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और फोर फाइव जा ट्वेंटी और फोर थ्री या ट्वेल्व, ट्वेल्व और टू फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन, और ये एक्स आ जाएगा यहाँ पर। अब माइनस थर्टी फाइव का जब वन में करेंगे तो ये हो जाएगा plus, sorry minus thirty five, ठीक है, माइनस थर्टी फाइव। घटाएंगे तो साइन चेंज हो जाते हैं, ये सभी को पता है, ठीक है। माइनस का हो जाएगा प्लस, प्लस का माइनस और माइनस का प्लस यहाँ पे। तो स्टूडेंट यहाँ थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक आ गई है, यहाँ प्लस की जगह यहाँ माइनस है, तो आप उसे माइनस कर लें, और ये भी यहाँ सभी जगह माइनस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ ये माइनस है, ये माइनस का थर्टी फाइव और यहाँ पे ये माइनस का थर्टी फाइव है, तो यहाँ पे होगा क्या, ये सारे कैंसिल हो जाएंगे, ये प्लस, ये माइनस के थर्टी फाइव से प्लस का थर्टी फाइव कैंसिल, ये वन फोर्टी से वन फोर्टी और माइनस थर्टी फाइव से प्लस थर्टी फाइव कैंसिल, और ये आ जाएगा रिमाइंडर जीरो, यानी कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है। अब कंप्लीटली जब डिविजिबल हो गया, इसका भागफल ये आया है, तो अब यहाँ से देखेंगे कि x square minus two x minus thirty five, ठीक है। तो अब इसके फैक्टर कर लें यहाँ पर, ठीक है, तो इसके फैक्टर हो जाएंगे ये एक्स स्क्वायर माइनस और टू की जगह हम लिखेंगे सेवन माइनस फाइव, क्योंकि टू के टू को यानी कि थर्टी फाइव के हमें ऐसे दो फैक्टर करने होते हैं जो मल्टीप्लाई करने पर थर्टी फाइव आना चाहिए और जोड़ने या घटाने पर आना चाहिए टू, ठीक है। तो यहाँ पर सेवन में से टू जाएंगे, सेवन में से फाइव जाएंगे तो टू बचेगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव आ जाएगा। बाकी एक्स यहाँ रहेगा माइनस थर्टी फाइव, ये हो जाएगा इक्वल जीरो। एक्स का इसमें जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा x square minus seven x, अंदर वाले साइन चेंज हो जाएंगे क्योंकि बाहर माइनस है, और ये हो जाएगा plus five x minus thirty five equal zero. तो दोनों में से हमें एक्स कॉमन मिल जाएगा, तो यहाँ ये हो जाएगा एक्स माइनस सेवन और इसमें से प्लस फाइव कॉमन मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा x minus seven equal zero. ये दोनों ब्रैकेट सेम आ गए हैं, तो इसका मतलब हमारा क्वेश्चन सही है, ठीक है। दोनों में से कॉमन ले लेंगे एक्स माइनस सेवन और एक ब्रैकेट बन जाएगा x plus five, x plus five equal zero. अब यहाँ से शून्य निकाल लीजिए, तो ये हो जाएगा x minus seven equal zero, तो एक्स इक्वल सेवन और यहाँ पे x plus five equal zero, तो एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस फाइव। तो यहाँ पे इसके चार शून्य हो गए, ठीक है। तो एक्स के दो शून्य तो यही थे, यानी कि टू प्लस रूट थ्री और दूसरा था टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। और एक हो गया सेवन और दूसरा हो गया माइनस फाइव, यानी कि सेवन कॉमा माइनस फाइव, तो ये इसके हो गए शून्यक।
ठीक है, यहाँ तक। अब चलते हैं पांचवें क्वेश्चन की ओर। तो पांचवा क्वेश्चन हमारा है, यदि बहुपद x की power four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten को एक अन्य बहुपद x square minus two x plus k से भाग दिया जाए और शेषफल x plus k, x plus a आता है तो k तथा a का मान ज्ञात करना है। ठीक है, तो क्वेश्चन हमारा ये है। तो चलिए सबसे पहले क्या है, ये कह रहा है कि इसमें यानी कि ये जो बहुपद है इसमें एक अन्य बहुपद x square minus two x plus k का भाग देते हैं। तो यहाँ पर देखें, ये है x square minus two x plus k, ठीक है, ये अब इसका हम जो है भाग देते हैं, इसका भाग देते हैं यहाँ पे x की power four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten, ठीक, यहाँ पे तो भाग देना सिंपल है। एक्स स्क्वायर को हमें बनाना है एक्स की पावर फोर, तो हमें क्या चाहिए एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे पूरे में, तो ये हो जाएगा एक्स की power four minus two x cube, ठीक है ना, और एक्स स्क्वायर को के से करेंगे तो प्लस के एक्स स्क्वायर, जब घटाएंगे साइन चेंज हो जाएंगे, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस, ठीक है, ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे। इसके बाद देखेंगे तो यहाँ ये हो जाएगा, फिर ये माइनस के सिक्स एक्स, सिक्स एक्स क्यू है, ये प्लस के हैं, तो ये हो जाएगा माइनस फोर एक्स क्यू, और अब यहाँ एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर दोनों ऐड हो जाएंगे, तो ये प्लस का सिक्सटीन है, ये माइनस का के है, तो हम इसको ऐसे कर लेंगे ब्रैकेट में प्लस सिक्सटीन माइनस के एक्स स्क्वायर, दोनों में से ये कॉमन मिल गया, ठीक है। यहाँ पर अब आगे जो लिखा है वो आगे लिख लेंगे minus twenty five x plus ten, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर को हमें बनाना है माइनस के फोर एक्स क्यू, तो यहाँ पे हो जाएगा ये हमें चाहिए माइनस फोर एक्स, ठीक है, स्क्वायर था, क्यू बनाना है, एक एक्स और चाहिए। अब इसका मल्टीप्लाई इस पूरे में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का फोर एक्स क्यू और माइनस फोर का जब माइनस टू में करेंगे पहले तो, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस फोर टू जा एट और एक्स का एक्स में करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो अब माइनस फोर एक्स का जब के में करेंगे तो ये हो जाएंगे माइनस फोर के एक्स, ठीक है। यहाँ पे जब घटाएंगे तो इसके साइन चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएगा प्लस, ये माइनस और ये प्लस, ठीक है। इसके बाद और ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पे जो सेम है एक जैसे ये कैंसिल हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। इसके बाद जो घटाएंगे यहाँ पे तो ये आ जाएगा, देखो जोड़ना घटाना, जोड़ना घटाना जो भी होता है वो समान घातों वाले में होता है, तो समान घातें कौन कौन सी है, एक्स स्क्वायर ये है। तो यहाँ पे जो सिक्सटीन है, सिक्सटीन में से एट माइनस के हैं तो वो चले जाएंगे, तो यहाँ पर बच जाएगा एट, ठीक है ना, एट माइनस के ये रहेगा और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर।
और यहाँ पे ट्वेंटी, ये ट्वेंटी फाइव एक्स है, ये माइनस, ये प्लस के फोर के हैं, तो ये हो जाएगा यहाँ पे फोर प्लस ले लें फोर के ब्रैकेट में और माइनस ट्वेंटी फाइव और बाहर है एक्स, इसके बाद प्लस टेन, ठीक है। अब हमें इसमें मल्टीप्लाई यानी कि एक्स जो एक्स स्क्वायर है, हमारे पास एक्स स्क्वायर है, लेकिन हमें क्या चाहिए एट माइनस के, ठीक है, एट माइनस के, तो यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे ब्रैकेट में एट माइनस के से इस पूरे में इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ ये हो जाएगा देखो कि एट माइनस के एक्स स्क्वायर, एट माइनस के का जब टू में करेंगे तो माइनस टू का यहाँ माइनस टू का मल्टीप्लाई अंदर हो जाएगा, तो यहाँ पर लिख दें देखो माइनस ये हो जाएगा ब्रैकेट में, यहाँ प्लस रहने दें और माइनस टू का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस का ए टू या सिक्सटीन और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस टू के, ठीक है, और एक्स यहाँ पर एक्स रहेगा, ये केवल एक्स रहेगा, ठीक है जी। और अब यहाँ पे जो एट माइनस के है उसका मल्टीप्लाई हम करेंगे के में, तो यहाँ लिख लेंगे प्लस एट माइनस के ब्रैकेट में और के बाहर, ये वाला, ठीक है। अब जब घटाएंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे, यहाँ पर ये हो जाएगा माइनस, ये माइनस, ठीक है, और ये भी माइनस यहाँ पे। तो यहाँ देखेंगे अब ये तो एक जैसे एक जैसे है तो ये प्लस के ये माइनस के कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर। और यहाँ देखें कि अब क्या बच रहा है, तो यहाँ इसको थोड़ा सा लिख लें कि फोर के माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना, फोर के माइनस ट्वेंटी फाइव, ये ब्रैकेट पहला वाला प्लस है तो इसके में इसमें तो साइन चेंज नहीं होंगे, इसमें हो जाएंगे ये वाला, बाहर माइनस है तो दोनों साइन चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएगा प्लस सिक्सटीन, ठीक है, प्लस सिक्सटीन, और ये हो जाएगा माइनस टू के, और ये पूरा दोनों को एक ब्रैकेट में कर लेंगे, और ये हो जाएगा एक्स, यहाँ ये हो जाएगा माइनस एट के माइनस सॉरी माइनस एट माइनस के ब्रैकेट क्लोज और के और प्लस का टेन, यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है। तो x की ये है। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लें यहाँ पे कि फोर के और टू के, फोर के प्लस के हैं, टू के माइनस के, तो यहाँ बचेंगे टू के, ये प्लस के सिक्सटीन है, ये माइनस के ट्वेंटी फाइव है, तो इसमें से माइनस हो जाएगा तो यहाँ बचेंगे नाइन, माइनस के नाइन, क्योंकि माइनस की संख्या ज़्यादा है, टू के माइनस नाइन, और ये हो जाएगा एक्स, यहाँ पे ये हो जाएगा माइनस, तो ये हो जाएगा या तो एक्स का अंदर मल्टीप्लाई कर लो या फिर इसको ऐसे ही रहने दो, माइनस एट माइनस के प्लस टेन, ठीक है, ये हो गया यहाँ तक। अब इसको देखेंगे कि जो शेषफल है, ये शेषफल पूरा ये आ रहा है, ठीक है, शेषफल, लेकिन इसमें क्वेश्चन में दिया क्या गया शेषफल, कि शेषफल हमारा है एक्स प्लस ए, तो हमें इसकी तुलना शेषफल से करनी है, ठीक है। ज्ञात शेषफल यहाँ लिख लें, ज्ञात शेषफल, ज्ञात शेषफल, तो ज्ञात शेषफल हमारा ये है, ठीक है। दिया गया शेषफल, ठीक है, दिया गया शेषफल, तो दिया गया शेषफल हमारा क्या है, दिया गया शेषफल है हमारा x प्लस ए। तो यहाँ पे x और a के गुणांकों की तुलना करने पर, यानी कि x का जो गुणांक है वो ये है और बाकी बचा हुआ पार्ट वो ये है a, ये पूरा क्या है a का गुणांक है। तो यहाँ पर दोनों की तुलना करेंगे तो x तथा a के गुणांकों की तुलना करने पर, ठीक है, तो यहाँ जगह थोड़ी कम है, यहाँ कर देते हैं हम इसको। तो अब यहाँ देखेंगे कि यहाँ पर यानी कि हमने बताया है x तथा a के गुणांकों की तुलना करने पर, तो x का गुणांक यहाँ पे कितना है वन, जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ क्या है वन, और यहाँ x का गुणांक कितना है टू के माइनस नाइन, ठीक है। तो जब दोनों के गुणांकों की x और a के गुण, यहाँ दोनों x के गुणांकों की जब तुलना करेंगे तो ये हो जाएगा टू के माइनस नाइन और इक्वल वन, यानी कि इसका गुणांक ये है और x का जो गुणांक है वो है वन। तो यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से k की वैल्यू निकल आएगी, ठीक है। तो ये टू के नाइन उधर जाएंगे प्लस का हो जाएगा, तो वन प्लस नाइन, तो यहाँ k equal हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा टेन और टू अपॉन में चला जाएगा, तो k की वैल्यू हो जाएगी फाइव, ठीक है। तो k की वैल्यू फाइव आ गई। अब हमें निकालनी है a की वैल्यू, ठीक है, यानी कि जो बचा हुआ पार्ट है वो a के इक्वल है, यानी कि ये वाला क्या है a के इक्वल है। तो यहाँ देखेंगे फिर कि माइनस ब्रैकेट में है एट माइनस के बाहर के प्लस टेन इक्वल ए, ठीक है, ये किसके बराबर है ए के इक्वल है ये पूरा। तो यहाँ से देखेंगे माइनस, माइनस के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे और के के अंदर करेंगे, तो ये हो जाएगा माइनस एट के प्लस के स्क्वायर और प्लस टेन इक्वल ए, ठीक है। अब हमें के की वैल्यू पता है, के की वैल्यू कितनी है फाइव, तो जहां जहां के रखा है वहां फाइव रख दें, तो ये हो जाएगा minus eight into five plus five का स्क्वायर प्लस टेन इक्वल ए, तो ये हो जाएगा माइनस का forty plus twenty five plus ten equal A. तो फोर्टी में अब यहाँ देखो प्लस के टेन और प्लस के ट्वेंटी फाइव दोनों ऐड हो जाएंगे, तो माइनस फोर्टी और प्लस थर्टी फाइव इक्वल ए, तो ए इक्वल हो जाएगा माइनस के यहाँ पे कितने बचेंगे माइनस फाइव, ठीक है। तो के हमारा आ गया फाइव और ए इक्वल आ गया है माइनस फाइव, तो यहाँ लिख दें कि के इक्वल फाइव और ए इक्वल माइनस फाइव, ठीक है, ये है इसका आंसर, ठीक है। तो, तो स्टूडेंट ये पार्ट यहीं फिनिश होता है, आगे के क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट में लेकर आएंगे। और हाँ स्टूडेंट, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Take care, bye.